दोस्तो, WWE में हमने कई साय रेसरों के सौकिंग और सर्प्राजिस मुवमेंट का देखे हैं लेकिन आज इस वीडियो में रोमनेंस के तिन सौकिंग मुवमेंट के बारे में बात करेंगे तो मैं हूँ प्रिंस वर दन और आप देख रहे हैं रेसल प्रिंस तो भीने टाइम मेंचे वीडियो को सुरू करते हैं पहला सौकिंग मुवमेंट रोमनेंस का 2020 में हिल्टर करना दोस्तो, रोमनेंस ने साल 12 में हिल्टरं के सान डल्बुडबु में डेवियो किया था लेकिन वो आगे जाकर एक फेस सुपरस्टर के तोरपा काम करने लगे वो डबुडबु में गुर्गाय की तरह काम कर रहे थे और वेबी फेस रोमनेंस को काफ़ी सारी आउडियंस पसंद भी कर रहे थे उस दर उनने कई सारे टैटल और चेंपेंशिप को अपने नाम किया लेकिन समर्शन 2020 में रोमनेंस अपने रिटर्न करते हैं और रिटर्न करने के बाद ब्रॉनर अश्टरमिन और ब्रेव वाइट पर एक हिल्ट सुपरस्टर के तरह अटेक करना स्टार्ट करते हैं और वहाई से रोमनेंस हिल्टर ले लेते हैं दुसरा सावकिक मुएंट रोमनेंस से साथ पॉल हमेंट कर दिखना दोस्तों काफी लंबेस में से रोमनेंस को एक सिंगल सुपरस्टर के तोर पर देखने की हम लोग की आरत थी रोमनेंस पहले रिंग में अकेले आते थे और फाइट करके चले जाते थे वो किसी के साथ नहीं आते थे लेकिन वो करन टाइम में अब पॉल हमेंट के साथ आ रहे हैं और पॉल हमेंट की बात को रोमनेंस अब मानते भी हैं लेकिन इससे कुछ सालों पहले देखा जाए तो रोमनेंस और पॉल एमिन की कभी नहीं बनती थी। पॉल एमिन हमेस्टा ब्रॉक्लस के साथ आते थे जाते थे। लेकिन वो करन्ट टाइम में अब रोमनेंस के साथ आते हैं और जाते भी हैं। दोस्तो रोमनेंसका पहले भी इनवर्सख टै дрल को ज चुके हैं। लेकिन इस बार होने इनवर्सल्टाल को जीता तो अलग तरीकता जीता। दोस्तों पेबेक पेपर भी में ब्राउन अश्टॉमेंड और फिर्म ब्रेवाइड आपस में दोने लड़ रहे थे और यह मैच लाश्ट पुछिसन पता कुछ दिर का बाद यह मैच खतम हो जा था लेकिन उतने में रोमानेस आते हैं और कॉंट्रेक्ट साइन करके सिधा मै ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए लाइक से बस्क्राइब किजिए हमार चैल को मिलते हैं अगली वीडियो में